तो आज मैं आप लोग साथ ये साडी में हम दी थी ऑनलाइन मैंने मगाया था ये तीर सो रुपए की पड़ी है और इसका ब्लाउज है रेड कलर प्लेन है इसमें ये है इसमें डबल पोर्ड है एक ब्लाउज हो जाएगा बन जाएगा अच्छे से और ये देखिए इस साडी में पूरा मटका वाला प्रिंटेड हुआ है तुझे देखने में ये कॉटन जैसा लग दा था वट ये कॉटन नहीं है ये बहुत ही सॉप्ट है ठीक है कपड़ा मैं थीन सबभय में और क्या मिलेगा तो ये इस तरह से साडी है इसका एक्दम इसमें आचग अलग से नहीं कि एक जैसे ही है एक फूरा प्रिंटेड है और इसमैं लेस देुया है इसमें फूल झेए ये इसमें पीछे के साड़ जो नीचे रहता है वह शूल जाता है इसमी तो अगर मैं आचल भी लूँगी तो आचल पे भी यहां से यह पूरा प्लेट नहीं आएगा यह जो लेस दिख रहा है यहीं पर खतम हो जाएगा इसका लेस अगर फुल लेस होता तो इस साइड से लेकर पूरे कमर तक आता है और नीचे की साइड में पूरा रहता है तो यह पूरा नहीं है यह बस थोड़ा से इधर कम है देखिए इधर यहां से इतना अधून तक शू बिशाड हो क्ट एससाड लेस पड़ा तो आज मैं इसकाल ब서स बना कर दिखाने वाली हूँ और मेंपास साडी है इसको उम्हान है नहीं मगाया तो यह मैं बज दिया था तो यह बिलॉच अर इसका ब्लावज भी बैसे ही है एकड़न सेम है और इस में लेस दिया है इसको ह में बनाने वाली हूं रिजाइनर ब्लाउज तो उसकी साड़ी देखी है यह थोड़ी से लहरीयर डिजाइन में बनी हुगी है और यह मुझे अच्छी लग रहे थी और इसका तलग मुझे सबसे ज़्यादा एक तो इसका कलर ही अच्छा लग रहा था तो इसे मैं इसको भी म मैं डालोगी प्रेम का पुटिक चैनल पे तो आपने वहां से देख लेना यह तो मैंने ब्लॉग में आप लोग को साथियर किया है तो आप लोग में करके बताना कि यह साड़ी ज्यादा अच्छी है या फिर यह वाली कौन से साड़ी ज्यादा अच्छी लगी है तो मैं इसका ब्लॉज बनाने वार आप लोग किताती हो कि इसकी ब्लॉज कैसा मैंने बनाया है